ये मेरा धर्म है, ये मेरा देश है, ये मेरी समाज है, इसकी रक्षा के लिए अपने प्राणत्याग में रखकर, जो भी मेरे हिंदुत के बुदि आख उड़ा कर देखेगा, उसकी गर्दन काट दुनगा, जाज रहाँ! ये सवगंद मैं आज आपको दिलाने आया हूं, आज हम देश का वातवरन देख रहे हैं, कि किस प्रकार से, अनेको प्रकार की शक्तिया है, जो हमारे धर्म को सर्वनाश करने की सोच रखती है, कजवा हिंद करने का सोच रखती है, क्या इन गद्दारों को, हम सब को मिलकर जवाब देने की अवशक्ता है या नहीं है, आज हम संकल्ब लेते हैं, कि जहां जहां पर हिंदुत के प्रति अगर हमारे हिंदों पर अध्याच्चार होगा, तो मैं वहाँ पर उपस्तित रहे कर मेरे धर्म की रक्षा करूँगा, और मेरे हिंदों की रक्षा करूँगा, ये भावना सब में आने की अवशक्ता है, आज नहीं तो कब मुझे मरना है, लेकि तुम से पहले ही मरूँगा बेद्दी करो, क्योंकि जितने मेरे दोस्त है न, उतने ही मेरे दुश्मन है, लेकिन जब मैं मरके जाओंगा, तो भगवान को मैं गर्व से कह सकूँगा, कि हे भगवन, मैंने मेरी धर्म की थोड़ी सी सेवा की है, मैंने गव रक्षा की है, मैंने लव जिहादियों को मुझ तोड़ जवाब दिया है, हिंदू विरोधियों को उनकी भाषा में जवाब दिया है, हमें किसी को मारना नहीं है, या ही हमें किसी को ललकारना है, अगर कोई सेकुलर इंसान इस सबा में बटा हुआ है, तो मेरी चीज़ को दूसरे वे में ना ले, क्या मुझे पता नहीं, मुझे तो केवब हिंदुरिजम पता है, और हमारा सबका एक ही एक संकल्प है भारत को हिंदु राष्ट बनाना और कोई भी ताकत भारत को हिंदु राष्ट बनते हुए नहीं रोख सकेगी इन जिहादियों को यह सोच कहां से आती है क्या आपने कभी रिसर्च किया है और बिल्कुल विल्ट ट्रेन इनको अच्छी से ट्रेनिंग कहां से मिलदी है कुछ बता है जब यह लोग चार या पांस साल के होते हैं तो इनको एक जगा ट्रेनिंग के लिए भीजा जाता है उसे कहते हैं मदर्सा आसाम के मुख्यमंत्री जी ने एक बहुत अच्छा काम किया जितने मदर्साइं थे सारे के सारे बंद कर दिये क्योंकि उनके सर्वे में ये आया कि ये भत्तर मानने की ट्रेनिंग इसको मदर्सा से मिल रही है किसी को लूटने की ट्रेनिंग इसको मदर्सा से मिल रही है दिल्ली में पार्लेमेंट पर अटाइक करने वाला आतरवादी जब उसके पीछे रिसर्च किया गया तो उसको भी ट्रेनिंग मदर्सा में दी गई अफजल कसाब जो कि मंबई में बंबलास करने वाला मासूम लोगों को गोलियों से खूनने वाला जब उसके पीछे रिसर्च किया गया तो उसको भी ट्रेनिंग कहां दी गई मदर्सा में ट्रेनिंग दी गई अगर भगवे को बचाना है अगर भगवा बचेगा तो मेरा परिवार बचेगा भगवा बचेगा तो आने वाले समय में ये जो मेरा बच्चा है चार साल का पांस साल का दस साल का ये आने वाले समय में गर्व सत्यलक लगा कर घूम सकेगा मुझे आज मेरे भगवे को बचाना है अरे भगवे को जुकाने के लिए एक तरफ ये गोल्टोपी वाले लगे हुए है दूसरी तरफ ये हिसाई लोग लगे हुए है क्या हम हमारे भगवे को जुकने देंगे क्या लेकिन हमारे इस हर्याना की पवित्र धर्थी पर शूर वीरों की धर्थी पर ये साले गोई टूपी वाले अस्वर उठा रहे है अरे मेवाद में नू में क्या हुआ ये पूरे भारत का हिंदू देख रहा है कि किस तरह से हमारे नू और मेवाद में हमारी भगवार रही पर इन जिहादियों ने गोलियों से भत्तरों से धलवारों से हमला किया क्या हमारी ये आगे क्या भूट गई है क्या हमें ये दिक रहा है या नहीं दिक रहा है मैं आप से पूछना चाहता हूँ कितने लोगों ने यहाँ पर देखा है कि नू में गलत हुआ ऐसे कितने लोग सोचते हैं आज इसी मंच पर एक हिंदू योद्धा कहूँगा मैं उसे एक हिंदू योद्धा आया है जिसके पैर पर गोली लगी आज उसका मंच सब्सक्राइन हुआ जिसने हिंदू की रक्षा के लिए भगवा की रक्षा के लिए गोली खाई अरे ऐसे ही एक योद्धा जो पानी पत का था बजरंदल का कारे करता था अभी शेक अभी शेक ने चार बसों में बारी हुई हमारी हिंदू महिलाओं की रक्षा की अभी शेक ने ये दिखा के जिहादी आ रहे है बस पर हमलों करने के लिए तलवारों से बसको जलाने के लिए लेकिन उस एक योधा ने छाती तांकर हमारी चार बसों में भरी हुई उन भाइनों की रक्षा करते करते अपने प्राणों का बलिदान दिया वीरगतिवब प्राप्तुआ ऐसे अभी शेक को हमें प्राम करना है योगी बाबा जी ने जो पाइटन उत्तर प्रदेश में लेकर आया है जो इस्टेल भोडने का इस्टेल अज वही स्टेल हमारे हरियाना में हो शक्ता पताए कि पोलिस क्या मोलती है घर्व से मेरा उत्तर प्रदेश का हाल ही में एक दवरा था लखनों का वहां से अलीगड़ वहां एक कारिकरम था तो बहुत सारे पुलिस वाले आगे मेरे से मिलने के लिए मैंने पूछा कि अब आपको कैसा लगता है तो पुलिस के मित्र ने कहा कि अब हम सीना टोकर बोल सकते हैं कि रियल में हम पुलिस हैं हमें आतंग वादियों के पिश्वाड़े पर गोली मालने में मज़ा आता है हमें लवची आदियों को ठोकने में मज़ा आता है हमें जो हमारी महिलों के अपर पुरी नजर दालता था पलतकार करता था उनको बहत्तर हुरों के पास भी जाने में मज़ा आता है यह आज उत्तर प्रदेश की पुलिस कह रही है तो सोचो वाका हिंदू क्या कह रहा होगा